नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का हमारे चैनल पर। आज हम आपको ज़्यादा पसीना आने को, उसको रोकने के लिए कुछ घरेलू तरीकों के बारे में बताएंगे। बहुत ज़्यादा पसीना आना, जिसे हाइपरहाइड्रोसिस भी कहा जाता है, एक बहुत ही वास्तविक और शर्मनाक समस्या होती है। कुछ लोगों को ऑफिस के पहुंचने से पहले ही पसीने में भीग जाने की आदत होती है और इसका उन पर और उनके कलीग्स पर भी बुरा असर पड़ता है। कभी-कभी ज़्यादा पसीना आपको चिड़चिड़ा भी बना देता है और इसका आपके पारिवारिक जीवन या सामाजिक जीवन पर भी विपरीत प्रभाव पड़ता है। ज़्यादा पसीना आने की समस्या से पीड़ित लोग रोज़मर्रा की ज़िंदगी में और दूसरों के संपर्क में आने से इतना कतराते हैं जिसके बारे में आसपास के लोग शायद ना सोचें। ज़्यादा पसीना आना एक ऐसी स्थिति है जिसमें किसी भी उम्र के पुरुषों और महिलाओं के हाथों और पैरों में अत्यधिक पसीना आता है। तो चलिए दोस्तों, अब हम आपको इस समस्या से निजात पाने के लिए कुछ घरेलू तरीकों के बारे में बताएंगे। सबसे पहले एक निवेदन उन सभी दर्शकों से जो आज पहली बार हमारे चैनल पर आए हैं, कृपया हमारे चैनल की सदस्यता को ज़रूर ले लें ताकि आप हमसे जुड़े रहें, हमारे द्वारा दी गई जानकारी को रोज़ देख पाएँ और उनसे फ़ायदा भी उठा सकें। साथ ही सही जानकारी के लिए इसे अंत तक ज़रूर देखिएगा। हरी चाय शरीर के तापमान को बनाए रखने के लिए फ़ायदेमंद होती है। यह पसीने की ग्रंथियों पर रोक लगाकर रखती है। कुछ मिनट के लिए पानी में चाय के पत्तों को उबालकर हरी चाय बनाएं और फिर पी लें। आप इसे ठंडा करके अंडर आर्म्स, घुटनों के पीछे और अन्य क्षेत्र जहां आपको अधिक पसीना आता है वहां पर भी लगा सकते हैं। टमाटर एंटीऑक्सीडेंट से समृद्ध होते हैं। टमाटर त्वचा के रोम छिद्रों को कम करने में मदद करते हैं, जिससे अत्यधिक पसीना नहीं आता है। इसके लिए हर दिन दो गिलास टमाटर का रस जरूर पीजिए। नींबू और नमक का मिश्रण इलेक्ट्रोलाइट बैलेंस को बनाए रखने में मदद करता है, क्योंकि पसीने की वजह से हमारे शरीर में नमक की कमी हो जाती है। नींबू और नमक को ठंडे पानी में मिलाकर हर रोज़ दो से तीन गिलास पीजिए। अपने शरीर के तापमान को ठंडा रखने के लिए दिन भर पानी, फलों के रस जैसे तरल पदार्थों का सेवन करें। गरम और मसालेदार भोजन को खाने से बचिए। सूती कपड़े पहनें और अत्यधिक धूप में बाहर जाने पर टोपी या स्कार्फ के साथ अपने सिर और चेहरे को ज़रूर कवर करें।
तेज पत्ते को पानी में उबाल लीजिए और पानी ठंडा होने पर पसीने वाले अंग पर लगाएं। इससे पसीने से आने वाली बदबू से भी राहत मिलती है और यह पसीने को रोकने में भी कारगर होता है। कच्चे आलू को काटकर पसीने वाले अंग पर रोजाना लगाएं। इससे भी आपको काफ़ी राहत मिलेगी। तो दोस्तों, यदि आपको आज की हमारी जानकारी अच्छी लगी हो तो इसे लाइक, शेयर और कमेंट ज़रूर कीजिएगा। इसे देखने के लिए आप सभी को बहुत-बहुत धन्यवाद।